नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। हम आ चुके हैं देश और दुनिया की एक और नई खबर के साथ। अगर आप डिफेंस, मिलिट्री, फॉरेन पॉलिसी और फाइनेंस से जुड़ी हुई खबरों में इंटरेस्टेड है तो हम लाएंगे आपके लिए हर रोज एक नई खबर। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर हम डिफेंस की बात करें तो भारत का सीधा सीधा मुकाबला चीन से है और चीन अपनी सैन्य शक्ति लगातार बढ़ाता जा रहा है, जिससे हमें भी चीन के लिए तैयार रहने की जरूरत है। हमारी वायुसेना चीन से निपटने के लिए तैयार है, क्योंकि हम 83 तेजस विमान बना रहे हैं। हमने राफेल का सौदा भी किया है और एक और डील के लिए भारत पूरे तरीके से तैयार है, जिसमें हम 100 से ज्यादा लड़ाकू विमान खरीदने वाले हैं। लेकिन हमारी नौसेना चीन की नौसेना से कई पैमाने में कमजोर है। हमारी नौसेना लगातार चीन से बिछड़ती जा रही है। हम छोटे हथियारों की बात ही नहीं करेंगे, हम बस बड़े हथियारों की बात करेंगे, जिनमें हम और हमारी नौसेना चीन से काफी ज्यादा पीछे है। बड़े हथियारों की बात करें तो चीन के पास लगभग 70 पनडुब्बियां है, जिनमें से 16 परमाणु पनडुब्बियां है। वहीं भारत के पास लगभग 16 पनडुब्बी है, जिनमें से एक या दो ही सिर्फ परमाणु पनडुब्बियां है। नौसेना में सबसे बड़ा हथियार होता है एयरक्राफ्ट कैरियर। चीन के पास लगभग 2 एयरक्राफ्ट कैरियर्स है जो बनकर तैयार है और समंदर में गश्त भी लगा रहे हैं। तो वहीं भारत के पास लगभग एक ही एयरक्राफ्ट कैरियर है। अगर एयरक्राफ्ट कैरियर की बात करें तो चीन के एयरक्राफ्ट कैरियर लगभग पैंसठ हजार टन के हैं, वहीं भारत के एयरक्राफ्ट कैरियर लगभग चालीस हजार टन के हैं। एक एयरक्राफ्ट कैरियर अभी भारत बना भी रहा है, वो लगभग पैंतालीस हजार टन का होगा। वहीं तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर भी चाइना बना रहा है, वो एयरक्राफ्ट कैरियर लगभग एक लाख दस हजार टन वजनी होगा। यानी कि हम एयरक्राफ्ट कैरियर के मामले में चीन से काफी ज्यादा पीछे हैं। लेकिन भारत के लिए आई है एक बहुत बड़ी खुशखबरी। भारत और फ्रांस मिलकर बना रहे हैं एक बहुत बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर, जिस एयरक्राफ्ट कैरियर का वजन लगभग पैंसठ हजार टन से ज्यादा होगा और इस एयरक्राफ्ट कैरियर में 55 से ज्यादा लड़ाकू विमान एक साथ रह पाएंगे। इस एयरक्राफ्ट कैरियर में अवाक्स भी लैंड हो सकते हैं। अवाक्स क्या होता है दोस्तों? अवाक्स एक प्रकार का जासूसी विमान होता है जो पूरे समंदर को छान कर रख सकता है। ये पनडुब्बियों का भी पता लगा सकता है। ये पता लगा सकता है कि कौन सी पनडुब्बी किस जगह पर है इस समय। इससे हमें चाइना के विरुद्ध बहुत बड़ी मदद मिलेगी। आप सभी के मन में एक सवाल होगा कि हम इस वक्त एक एयरक्राफ्ट कैरियर बना रहे हैं और ये बनकर भी तैयार है, तो फिर हम इस एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए फ्रांस की मदद क्यों ले रहे हैं? हमारा जो एयरक्राफ्ट कैरियर है वो लगभग पैंतालीस हजार टन का है, वो बहुत छोटा है।
और ये जो एयरक्राफ्ट कैरियर है ये लगभग पैंसठ हजार टन से ज्यादा वजनी होगा। ये बहुत बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर होगा जिसकी डिजाइन अगर हम अपने तौर पे बनाने जाए तो लगभग इसमें पांच से सात साल का वक्त लग जाएगा। लेकिन फ्रांस के पास इस तरीके की तकनीक भी है और इस तरीके का एक एयरक्राफ्ट कैरियर भी है, जिससे हमें ये तकनीक भी मिलेगी और एयरक्राफ्ट कैरियर का डिजाइन भी मिल जाएगा, जिससे हम पांच से सात सालों के वक्त के अंदर इस एयरक्राफ्ट कैरियर को बना लेंगे। हम जल्दी से जल्दी चाइना को काउंटर करना चाहते हैं, इसलिए हम ये एयरक्राफ्ट कैरियर फ्रांस से खरीद रहे हैं। तो फिर मिलेंगे देश और दुनिया की एक और नई खबर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।